नमस्कार दोस्तों, एक्सेल की एक और नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसी trick माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की जो कि आपको एक्सेल में बहुत ही काम आने वाली है। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो मेरे पास दो चार्ट हैं। अब इन दोनों चार्ट्स की हेल्प से मैं अपने डेटा को कैसे एनालिसिस कर सकता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने सभी प्रोडक्ट्स की लिस्ट बनाई हुई है। यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा और इस ड्रॉप डाउन एरो पे क्लिक करूंगा। उसके बाद मैं यहाँ पे किसी भी प्रोडक्ट को सेलेक्ट करता हूँ तो दोनों चार्ट आप यहाँ पे देख सकते हो, दोनों चार्ट चेंज हो रहे हैं। तो इस तरह का चार्ट हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में कैसे बनाते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो कुछ इस प्रकार से आप अपने डेटा को एनालिसिस कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो मैं टोटल, ये टोटल दिया गया है, टोटल पे क्लिक करूंगा तो जो टोटल है हमारा अमाउंट वो कुछ इस तरह से यहाँ पे दिखाई देगा और आप इजीली यहाँ पे अपने डेटा को देख सकते हो और एनालिसिस कर सकते हो। तो एक्सेल की ये trick सीखने के लिए आप इस वीडियो में अंत तक बने रहें। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पास सीट वन में कुछ इस तरह का डेटा है। अब इस डेटा के बेस पर मेरे को ये चार्ट बनाना है। तो पहले मैं क्या करूंगा, यहाँ पे ये जो टोटल है सबका टोटल निकाल लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे कर्सर रखूंगा, अल्ट इक्वल और इंटर प्रेस करूंगा और मैं सब पे इस तरह से ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा इसको। सबका सम यहाँ पे आ चुका है। अब दोस्तों मैं चलता हूँ सीट नंबर दो में और यहाँ पर मैं अपने सभी प्रोडक्ट्स की एक लिस्ट बनाऊंगा। तो ऊपर मैं टाइप कर लेता हूँ पहले हेडिंग्स। तो मैं जैसे प्रोडक्ट, यहाँ पे मैं जो मंथ के नेम है उनको टाइप कर लेता हूँ, ठीक है। अप्रैल हो गया, यहाँ पे मैं मई, मई टाइप कर लेता हूँ और दोनों को सेलेक्ट करके कुछ इस तरह से यहाँ पे मार्च तक यहाँ पे हम मेंशन करेंगे। अब इस वाले सेल में कर्सर को रखना है और यहाँ पे मैं जो प्रोडक्ट्स की लिस्ट है वो मैं बनाऊंगा। तो यहाँ पे इस सेल में कर्सर रखा, डेटा में जाऊंगा, डेटा वैलिडेशन में जाऊंगा यहाँ से और मैं यहाँ पर अलाउ में चूज करूंगा लिस्ट। उसके बाद इस सोर्स में यहाँ पे कर्सर को रखूँगा। उसके बाद मैं यहाँ पे एक नंबर सीट पे आऊँगा और यहाँ पर ये जो लिस्ट है ना यहाँ पे कुछ इस प्रकार से सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट किया और सिंपल ओके पे क्लिक किया तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारी एक ड्रॉप डाउन लिस्ट बन चुकी है कुछ इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ से हम किसी भी प्रोडक्ट को ईजिली यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं Vlookup की हेल्प से यहाँ पे अप्रैल मंथ का डेटा लेके आऊँगा। तो मैं यहाँ पे कर्सर रखा मैंने, is equal V lookup, tab press किया, लुकअप वैल्यू ये है, कॉमा यूज किया। अब यहाँ पे मैं जो भी फॉर्मूला टाइप कर रहा हूँ वो यहाँ पे फॉर्मूला बार ये जो है इसमें हमारा फॉर्मूला दिखाई देता है। तो यहाँ पे मैंने कॉमा यूज किया। उसके बाद यहाँ पे टेबल एरे आ रहा है, तो टेबल एरे के लिए मैं जाऊँगा सीट नंबर एक में और मेरा जो टेबल एरे है इसको पूरे को सेलेक्ट करूँगा। ये मेरा टेबल एरे है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो ये फॉर्मूला आ चुका है। यहाँ पे कर्सर को रखूँगा और कॉमा यूज करूंगा। उसके बाद यहाँ पे कॉलम इंडेक्स नंबर पूछ रहा है, तो कॉलम इंडेक्स यहाँ पे मतलब कॉलम का नंबर है हमारा दो, ठीक है। अप्रैल मंथ का निकाल रहे हैं ना हम, तो यहाँ पे दो नंबर कॉलम में हमारा डेटा है, तो मैं दो नंबर टाइप करूंगा, यानी दो नंबर कॉलम और कॉमा और यहाँ पे जीरो टाइप करके एंटर प्रेस करूंगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जैकेट अप्रैल मंथ में जैकेट बारह एक सौ सत्ताईस की यहाँ पे सेल हुई है। अप्रैल मंथ में जैकेट बारह एक सौ सत्ताईस की सेल हो चुकी है। अब मैं इसको कुछ इस तरह से ड्रैग कर दूंगा।
मार्च तक, ठीक है। और अब दोस्तों यहाँ पे हम कुछ इस तरह से थोड़ी सी मैं इसकी फॉर्मेटिंग कर देता हूँ, होम टैब में आकर के बोल्ड कर देता हूँ इसको, सेलेक्ट करूँगा, यहाँ से मैं ऑल बॉर्डर अप्लाई करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये काम हो गया। अब यहाँ पे मैं किसी भी प्रोडक्ट को चेंज कर रहा हूँ तो उसका डेटा ईजिली यहाँ पे चेंज हो रहा है, ठीक है। आप जाकर इसको मैच कर सकते हो ईजिली। चलिए अब मैं यहाँ पे चार्ट इंसर्ट करता हूँ। तो चार्ट इंसर्ट करने के लिए मैं इस तरह से डेटा को सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद मैं जाऊँगा इंसर्ट में और यहाँ पे जाऊँगा मैं इस वाले ऑप्शन पे चार्ट, ठीक है। चार्ट वाले ग्रुप में आना है और यहाँ पे चार्ट पे क्लिक करना है। कोई सा भी आप चार्ट ले सकते हो, मैं ये नॉर्मल सा ले लेता हूँ। क्लिक करूँगा, यहाँ पे हमारा चार्ट आ चुका है। अब इस चार्ट को मैं यहाँ पे कुछ इस तरह से एडजस्ट करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा चार्ट है ये बन चुका है। अब इसको आपको डिजाइन करना है अपने अकॉर्डिंग, तो वो आप इजीली कर सकते हो। यहाँ पे बहुत सारे विकल्प दिए गए हैं। तो जैसे कि यहाँ पे मैं इनमें से कोई भी एक, यहाँ पे देख सकते हो, कोई भी एक मतलब जो डिज़ाइन है, स्टाइल है, वो मैं ले सकता हूँ यहाँ से। यहाँ से भी मैं कोई भी एक डिज़ाइन ले सकता हूँ। देखिए कुछ इस तरह की, ये है, ये है। तो मैं कुछ इस तरह से यहाँ पे अपना जो चार्ट है उसको डिज़ाइन कर सकता हूँ। अब मैं इसमें और भी कुछ फॉर्मेटिंग कर लेता हूँ छोटी मोटी। तो जैसे कि यहाँ पे हमारा ये लेवल्स दिखाई दे रहे हैं, यानी कि जो अमाउंट दिखाई दे रहा है, इसको मैं टॉप पे रखना चाहता हूँ। तो इनको यहाँ पे टॉप पे रखने के लिए मैं जाऊँगा यहाँ पे इस प्लस आइकन पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे ये लेवल्स में आऊँगा, डेटा लेवल्स, ठीक है, इस तरह से, और यहाँ पे क्लिक करके ये आउटसाइड पे क्लिक करूँगा। तो यहाँ पे हमारा जो चार्ट है उसको ये जो ऑप्शन है इनकी हेल्प से कस्टमाइज कर सकते हैं। आपको लीजेंड की चाहिए या फिर यहाँ पे आपको जो भी डेटा लेवल है, चार्ट टाइटल है, ये सब आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हो, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैं करूँगा क्या, यहाँ पर आऊँगा मैं और यहाँ से कुछ इस तरह की कुछ इनसे हम अपना लेआउट को चेंज कर सकते हैं। आपको जैसा चाहिए जैसा ले सकते हो। कलर में आएंगे, यहाँ से कलर चेंज कर सकते हैं, आपको जैसा कलर चाहिए वो आप कलर भी यहाँ से ले सकते हो। अब देखिए कलर के लिए आप यहाँ पर हमारी जो सीरीज दिखाई दे रही है ये मतलब पोल जैसे, तो इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ इनको हम चेंज कर सकते हैं। जैसे फॉर्मेट टैब में आऊँगा मैं और यहाँ से आपको किस तरह का कलर चाहिए वो कलर आप ले सकते हैं। यहाँ पे कई सारे कलर दिए गए हैं, इनमें से आप चूज कर सकते हैं। इसको मैं कर लेता हूँ छोटा। और अब दोस्तों यहाँ पे मैं करने क्या वाला हूँ, देखिए यहाँ से मैं कोई भी डेटा चेंज करता हूँ तो ईजिली मैं उसको चेंज किस तरह से कर सकता हूँ, देख सकते हो कुछ इस प्रकार से। तो ये हम इस तरह से कर सकते हैं Vlookup की हेल्प से। अब ये जो मेरा चार्ट है इसकी मैं डुप्लीकेट कॉपी बना लेता हूँ, कंट्रोल डी प्रेस करूँगा सेलेक्ट करके और इसको मैं यहाँ पे लेके आऊँगा। अब यहाँ पे मैं इसको चेंज करूँगा, तो ये जो चार्ट है इसको सेलेक्ट रखना है मुझे और मैं जाऊँगा यहाँ पे डिज़ाइन में। डिज़ाइन में जाने के बाद मेरे को जाना है यहाँ पे चेंज चार्ट टाइप पे क्लिक करूँगा और मैं और यहाँ से आपको कैसा चाहिए वो आप ले सकते हो। मैं ये पाई स्टाइल का ले लेता हूँ, थ्री डी वाला, ओके पे क्लिक करूँगा, ये आ चुका है। उसके बाद मैं यहाँ से किसी भी तरह की स्टाइल चेंज कर सकता हूँ, कलर वगैरह आपको क्या चाहिए वो आप ले सकते हो। मैं कुछ इस तरह का यहाँ पे ले लेता हूँ, ठीक है। बाकी कलर में देखिए ये इस तरह का कलर चाहिए तो कलर भी ले सकते हो आप। तो दोस्तों इस प्रकार से आप ये अपना जो चार्ट है उसको कस्टमाइज कर सकते हो। देखिए दोनों यहाँ पे लिंक है, आप यहाँ से चेंज करोगे किसी भी प्रोडक्ट को। यहाँ से मैं किसी भी प्रोडक्ट को चेंज करता हूँ तो देखिए यहाँ पे शूज़, ठीक है, ऑटोमेटिक ये हमारा जो chart है वो दोनों यहाँ पे चेंज हो रहे हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप ये जो chart है इसको मैनेज कर सकते हो। देखिए यहाँ पे टोटल अमाउंट मैंने कुछ इस तरह से दिखाया। देखिए जीन्स का है, कोट का है, स्वेटर का है, ये सारा यहाँ पे डेटा ऑटोमेटिकली एकदम फ्लेक्सिबल हो चुका है। ठीक है, तो इनके इस तरह से आप अपने डेटा को एनालिसिस कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे मैं आपको एक छोटी सी चीज़ और बता देता हूँ। जैसे कोई पार्ट आपको थोड़ा सा अलग करके दिखाना है तो वो आप दिखा सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मैं मार्च का ये महीना है, इसको इसको सेलेक्ट करूँगा, इस पर दोबारा क्लिक किया, डबल क्लिक करूँगा इसके ऊपर, तो राइट साइड में कुछ ऑप्शंस खुल जाते हैं, इनकी हेल्प से आप इसको इस तरह से कस्टमाइज़ कर सकते हो। ठीक है, ये आपको घुमाना हो, इधर उधर करना हो तो वो आप कर सकते हो ऑटोमेटिक। ठीक है, ये देखिए अब यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ क्लोज, और आप इजीली देख सकते हो आप अपने इस डेटा को किस तरह से मैनेज कस्टमाइज करना चाहते हो वो आप इजीली कर सकते हो। ठीक है, एक बार और यहाँ से चेंज करके आपको बता देता हूँ, ये देखिए। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप अपने डेटा को यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो इजीली। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक अवश्य करना। मैं मिलता हूँ आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।